उदेश्य इस पाठ को पढ़ने के बाद विद्ध्यार्थियों को निम्नलिखित ग्यान प्राप्त होगा स्वर किसे कहते हैं, व्यंजन किसे कहते हैं, वर्ण किसे कहते हैं, अक्षर किसे कहते हैं, शब्द किसे कहते हैं स्वर स्वर उन ध्वनियों को कहते हैं जो बिना किसी अन्य वर्णों की सहायता के उच्चारित किये जाते हैं हिंदी वर्ण माला में री इस परिभाशा का अपवाद है व्यन्जन जिन अक्षरों का उच्चारण केवल स्वर की सहायता से किया जाता है उन्हें व्यन्जन कहते हैं हिंदी वर्ण माला में क, ख, ग, घ, ड, च, छ, ज, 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 य, त, ठ, ड, ढ, ढ, न, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, स, श, श, ह, छ, त, क्य, व्यन्जन हैं वर्ण हमारे मुख से निकली सबसे छोटी ध्वनी का लिखित रूप हैं राम अक्षर अक्षर शब्द का सबसे छोटा हिस्सा होता है सामान्य ध्वनी को व्यक्त करने वाले संकेत को अक्षर कहते हैं वर्ण और स्वर के मेल से अक्षर बनता है शब्द ऐसी ध्वनी जिसका कुछ अर्थ होता है अक्षर शब्द झाल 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 झाल